संसद के मानसून सत्र का आखिरी दिन है, हंगामा होने के पूरे आसार हैं क्योंकि लोकसभा में कांग्रेस के नेता adhir ranjan chowdhury को कल अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के बाद निलंबित कर दिया गया। मेरे साथ manish tiwari हैं, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और सांसद। क्या आज की रणनीति रहेगी और जिस तरीके से adhir ranjan chowdhury का निलंबन हुआ, आप लोग कैसे इस पर रिएक्ट कर रहे हैं?
देखिए, बहुत ही गंभीर मसला है। संविधान की धारा 105(1) के तहत हर सांसद को ये अख्तियार दिया गया है कि वो अपनी पूरी आज़ादी से, बेबाकी से अपनी बात सदन के पटल के ऊपर रखे। ये बात सही है कि कुछ नियम कानून हैं जिसके तहत संसद चलती है, पर इस नियम कानूनों का ये मतलब नहीं है कि अपनी मेजॉरिटी का उपयोग करते हुए जो विपक्ष की आवाज़ है उसको दबाया जाए। और इसलिए समय आ गया है कि धारा 105(1) में जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं लोकसभा और राज्यसभा के, उनके क्या अख्तियार हैं, इसके ऊपर उच्चतम न्यायालय से एक अधिकृत निर्णय ज़रूरी है। और मुझे ये लगता है कि श्री adhir ranjan chowdhury जी, जो कांग्रेस के फ्लोर लीडर हैं लोकसभा में, उनका जो निलंबन हुआ है बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और जिसे अंग्रेज़ी में कहते हैं ये फिट केस है जिसमें हमको इसको चुनौती देनी चाहिए, कानूनी चुनौती देनी चाहिए। पर ये adhir ranjan chowdhury जी पे निर्भर करता है कि वो किस तरह का रणनीति अख्तियार करना चाहेंगे।
चूंकि आप सर नई और अहम बात बोल रहे हैं, आप वकील भी हैं वरिष्ठ और आप सांसद भी हैं, क्या ये जो कहा जाता है कि सदन के अंदर की जो गतिविधि कार्रवाई होती है उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता कोर्ट में, उस पर सुनवाई नहीं हो सकती, क्या ये हो सकता है?
बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि राजा रामपाल के केस में उच्चतम न्यायालय ने कहा था कि लिमिटेड जुडिशल रिव्यू अलाउड है कि क्या आप अपनी जो बहुमत है संसद में उसका उपयोग या दुरुपयोग करके क्या आप विपक्ष की आवाज़ दबा सकते हैं। ये बुनियादी सवाल है हिंदुस्तान के लोकतंत्र के लिए। और मुझे लगता है कि श्री adhir ranjan chowdhury के संदर्भ में इस चीज़ के ऊपर एक निर्णय ज़रूरी है।